हेलो स्टूडेंट, कैसे आप सब लोग। आज दूसरा पेपर आप लोगों के लिए कांस्टेबल का जो सिलेबस है नया उस पर बेस्ड है, तो आप लोग चेक कीजिएगा कैसे कैसे आपके मार्क्स आ रहे हैं। इससे पहले मैंने एक पेपर और सेंड किया था, वो आप लोगों ने देखा। अब दूसरा पेपर देखिए, सौ में से कितने नंबर आपके आ रहे हैं ये चेक कर लीजिएगा। इसके देखते हैं आंसर क्वेश्चन क्या है था। पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है इसमें कि प्रस्तावित का संधि विच्छेद कीजिए। ठीक है, तो प्रस्तावित का संधि विच्छेद आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है प्रस्तनित, तो ऑप्शन बी है प्रस्तोधनित, ऑप्शन सी है प्रस्तावित और डी है इनमें से कोई नहीं। तो प्रस्तावित का जो संधि विच्छेद होगा वो होगा प्रस्तोधनित। प्रस्तावित का क्या होगा, ऑप्शन बी इसका आंसर होगा प्रस्तोधनित। क्योंकि आप जानते हैं प्रस्ताव, आओ, इसमें आओ, आए आए, आओ जहाँ बस आता है तो वो आपकी आयादि संधि होती है और प्रस्तोधनित क्या होगा, प्रस्तावित। क्वेश्चन नंबर टू है काली घटा का घमंड घटा। तो काली घटा का घटा घटा इसमें दो बार आया है और जहाँ पर कोई शब्द दो बार आता है उसके दो अर्थ होते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, यमक अलंकार। तो काली घटा मीन्स बादल और घमंड घटा मैंने कम हो गया, तो इसमें यमक सी आंसर है इसका। ठीक है, सी। और भावुक शब्द में संधि बताइए, भावुक, भावुक में संधि बताना है तो अयादि संधि है बी आंसर, क्योंकि भाव, आओ, आय आय, आओ जहाँ पर साउंड आता है वो अयादि संधि होती है, तो इसका आंसर बी होगा। अव्यय कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका आंसर आपका चार प्रकार के अव्यय होते हैं। ठीक है, द्विज शब्द, द्विज ये द्विज लिखा हुआ है, द्विज है ये, द्विज इस शब्द हेतु कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो द्विज हेतु प्रखर इसका आंसर होना चाहिए, प्रखर नहीं है। ठीक है, बी ऑप्शन। निपात छांटिए, निपात, मैं तो रायगढ़ जाऊंगा ही तुम भी चलो। तो निपात वो होते हैं जो शब्द, जो वाक्य को, ऐसे शब्द जो वाक्य को बल प्रदान करते हैं। ठीक है, तो जैसे मैं तो भी इसमें है, ही भी है, इसका आंसर डी होगा। इन शब्दों के बिना भी काम चल सकता है, लेकिन ये शब्द वाक्य को बल प्रदान कर रहे हैं, ये निपात कहलाते हैं। तो छठे का डी होगा। सातवां, सातवां पूछा है उन्हें कि सातवां हम अशुद्ध शब्द नहीं, इसमें शुद्ध शब्द होना चाहिए, शुद्ध छाटना था आपने, तो शुद्ध इसमें केवल स्वस्थ शुद्ध लिखा हुआ है। ठीक है, ऑप्शन बी आंसर। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, इस आठवें का आंसर आपका बी आएगा, श्रृंगार रस इसमें। और हिंदी संघ की भाषा हो, ये राजभाषा हो, ये अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस में नाइन्थ का ए आंसर है। ठीक है, टेंथ अल्प प्राण छाटिए, तो य ल ल व य, यह अल्पप्राण है, तो ये टेंथ का ए आंसर हो गया। रेखांकित शब्द में सर्वनाम का प्रकार बताइए। उसने कुछ नहीं लिया, कुछ क्या हो गया आपका अनिश्चित वाचक हो गया, बी आंसर। ग्यारहवें का बी। राधा रोती है में क्रिया बताइए, तो इसका आंसर होगा बारहवें का, इसमें होगा राधा रोती अकर्मक क्रिया। देखो अकर्मक, राधा रोती है तो इसमें कर्म नहीं है, राधा क्या रोती है इसका आंसर भी आप दे नहीं सकते। जहाँ कर्म का योग नहीं होता अकर्मक होती है। दिए गए शब्द की उत्तरावस्था, तो कोमल की कोमलतर होती है, क्या होती है कोमलतर। निम्न में से अयोगवाह छांटिए चौदह, तो अयोगवाह छांटना है चौदह का डी आंसर, चौदह का अयोगवाह, तो बी अंग आह अयोगवाह होते हैं, ये आपका बी और सी हो गया, अयोगवाह अंग आह होते हैं, ठीक है। अगला है संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो संज्ञा के भेद बताना है आपको। संज्ञा के तीन और पाँच ऑप्शन में है, तो तीन आप करेंगे। संज्ञा मुख्य तीन प्रकार की होती है। अरबी शब्द छांटिए, तो इसमें अरबी शब्द क्या होगा, अदालत होगा, सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां आपके सामने है। सत्रहवें का वाक्य में उद्देश्य छांटिए, तो राम खाता है, राम खाता है में आपका उद्देश्य होगा राम, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह है पर्वत की तलहटी, तो इसका आंसर होगा अठारह का ए, उपत्यका होती है पर्वत की तलहटी। नए युग में शत्रु, ये है आपकी मंगलेश डबराल की बुक है ये, नए युग में शत्रु। दुर्जन, दुर्दशा और दुर्दिन में ये दुर, इसमें विसर्ग, इसमें भी हलंत भी लगेगा लास्ट में, तो इसका आंसर होगा सी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात कर रहे थे हम लोग, तो दुर दुर्जन, दुर्दशा और दुर्दिन में कौन सा उपसर्ग है? इसके लिए मैंने आपको बताया कि सी है, इसमें दुर हलंत भी है इसमें, ठीक है, तो सी होगा, दुर इसमें हलंत भी आएगा। बीसवां, माखन लाल चतुर्वेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस किसके लिए मिला? तो हिम तरंगिणी के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार 1955 में दिया गया। इक्कीसवें का बी आंसर है। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन दस से चौदह जनवरी कहाँ हुआ? ठीक है, इसका आंसर हम क्वेश्चन नंबर बाईसवां है, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ का दस से चौदह जनवरी कब कब हुआ था? तो दस से चौदह जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर में ये प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था और इसका आंसर है आपका ए, नागपुर में। अष्टछाप समूह क्या है? तो अष्टछाप आठ का भी है, आपको पता है, आंसर बी होगा इसका। और अष्टछाप का जहाज कहते थे किसको? सूरदास को। पौड़ी जेल कब स्थापित हुई? 1821, सी आंसर, ये बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है। अस्सी साल बंदोबस्त किस कुमाऊं कमिश्नर ने किया था? तो जॉर्ज विलियम ट्रेल ने अस्सी साल बंदोबस्त किया था 1823 में, उन्होंने ये कराया था आपका ये वाला बंदोबस्त 1823 को हुआ था, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, देवताल कहाँ है? तो ये चमोली, इसका आंसर होगा छब्बीस का सी आंसर। सत्ताईसवें का आंसर लाखों उड्डियार, ये भी बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा अल्मोड़ा, सत्ताईसवें का ए। काफल का वैज्ञानिक मायरिका एस्कुलेंटा, इसका आंसर डी होगा अट्ठाईसवें का डी। ट्वेंटी नाइन कुली बेगार प्रथा का तात्पर्य है, तो इसका आंसर होगा मजदूरी रहित श्रम। आप जानते हैं कुली बेगार प्रथा उत्तराखंड में थी लंबे समय तक और कई प्रकार की बेगार प्रथाएं पाई थी। एक है आपकी कुली बरदायस, कुली उतार, कुली कुली बेगार और कुली हलक, इस तरह की प्रथाएं थी इसमें, ठीक है। आपका आएगा कुली हलक, तो कुली हलक में क्या होता था, हलक बेगार जो थी उसमें आपको फ्री में आपको डाक पहुंचानी पड़ती थी, ठीक है। एक कुली बरदाइश है, वो भी क्वेश्चन आ चुका है। कुली बरदाइश में आपको मुफ्त का खाना खाना पीना करना होता था अंग्रेज़ों के लिए। तो ये इस तरह की यहाँ पर ऐसी ऐसी कुप्रथाएँ थी जिनको बाद में हटाया गया। तो अगला है, भारत में पहला वन बंदोबस्त कब किया गया? तो वन बंदोबस्त अठारह सौ इकसठ में किया था, ट्रेल के शासनकाल में हुआ था, बी थर्टी का बी है। तो आप जानते हैं कि वन बंदोबस्त अठारह सौ इकसठ में किया गया, ये अखिल पूरे भारत में पहली बार ऐसा सिस्टम था कि पहली बार कहीं पर वन बंदोबस्त हो रहा है। चारण, चारण किसका उपनाम है? तो Shiv Prasad Doval, answer B thirty one का बी आंसर है, ठीक है। कुली एजेंसी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर आपको देना है, इसका आंसर आपका है सी, ठीक है। उन्नीस सौ आठ में कुली एजेंसी की स्थापना जोशी नेगी द्वारा की गई थी, ठीक है। दास प्रथा का अंत किस कुमाऊं कमिश्नर ने किया था? दास प्रथा का अंत किया था गोवान ने अठारह सौ छत्तीस में। पौड़ी सम्मेलन कब हुआ था? तो पौड़ी सम्मेलन हुआ था आपका आठ जून उन्नीस सौ तीस को, ए आंसर है, ठीक है। कॉमन क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट हैं ये। थर्टी फोर का ए आंसर। थर्टी फाइव खीड़ा जलप्रपात कहाँ है? तो थर्टी फाइव का आएगा ए आंसर उत्तरकाशी में, ठीक है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। थर्टी सिक्स भीम का पकौड़ा नामक स्थान कहाँ है? तो भीम का पकौड़ा नामक स्थान लैंसडौन में है। थर्टी सिक्स का बी। डोला पालकी आंदोलन के प्रणेता, तो इसका आंसर होगा आपका B Jayanand Bharti. Garhwal ancient and modern के लेखक हैं पातीराम, थर्टी एट का ए। गोविषाण किसका प्राचीन नाम, गोविषाण किसका प्राचीन नाम है? काशीपुर, इसका आंसर थर्टी नाइन का बी। कॉर्बेट, नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी 1936, 8 अगस्त 1936 को कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी। और सत, इसका नाम पहले हिली नेशनल पार्क था, बाद में सत्तावन में इसका नाम क्या पड़ गया, कॉर्बेट के नाम पे पड़ गया, जिम कॉर्बेट के नाम पे। 41 है पेशावर कांड के नायक, तो पेशावर कांड के नायक हैं वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, 41 का ए। तिलाड़ी कांड का हुआ था, तो ये हुआ 30 मई 1930 को तिलाड़ी कांड हुआ था, ठीक है। गौचर मेला कहाँ लगता है? गौचर मेला चमोली में लगता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 44, 44 है कॉर्बेट को साइलेंट जोन घोषित किया गया, बी आंसर 2012 में। चंद्रबदनी मंदिर है आपका टिहरी में, 45 का बी। गांधी जी ने प्रथम बार उत्तराखंड की यात्रा की थी उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। इसके बाद है आपका 47, उत्तराखंड का राज्य ढोल, उत्तराखंड का जो राज्य ढोल है ये आपका है, उत्तराखंड का राज्य वाद्य यंत्र है ढोल, 47 का बी। मायावती आश्रम स्थित है चंपावत में, 19 मार्च अठारह सौ निन्यानवे को ये आश्रम बना था, तो इसका आंसर होगा ए। उत्तराखंड में होम रूल लीग प्रारंभ हुआ था, तो 1914 में होम रूल लीग यहाँ पर प्रारंभ हुआ था उत्तराखंड में। प्रेम सभा की स्थापना की थी गोविंद बल्लभ पंत ने 1914 में की थी काशीपुर में, ठीक है, इसका आंसर ए है। गढ़वाल का चंदन कहते हैं हेमवती नंदन को, 51 का ए, कॉमन क्वेश्चन बिल्कुल। 52 सरोला ब्राह्मण बनाए थे अजय पाल ने, 52 का सी। एफ आर आई स्थित है देहरादून में, 53 का ए। कुमाऊं की लक्ष्मीबाई किसे कहते हैं? जिया रानी को कहते हैं, 54 का ए। उत्तराखंड में लोकसभा की सीटें हैं, 55 का बी आंसर, 5 लोकसभा सीटें हैं। उत्तराखंड विधानसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन है? तो इसका आंसर है ऋतु खंडूरी बी, ठीक है। आगे देखते हैं पेपर को, और ये क्वेश्चन नंबर 57 में पहुंच चुके हैं हम लोग। अभी तक आपने अपना स्कोर चेक किया होगा। तो अगला है उत्तराखंड की कुल आरक्षित सीटें एस सी एस टी मिलाकर कितनी है? तो 15 सीटें उत्तराखंड में, उत्तराखंड में आरक्षित हैं, 57 का ए है। उत्तराखंड में 13 एस सी और 2 एस टी के लिए आरक्षित है, ठीक है। 13 में से भी सर्वाधिक 3 सीटें हरिद्वार में हैं, 3 सीटें हरिद्वार जिले में हैं एस सी के आरक्षित सबसे ज़्यादा। तो सबसे ज़्यादा एस सी आरक्षित जिला कौन सा? हरिद्वार है। बाकी उत्तराखंड के 2 जिले ऐसे हैं जहाँ पर कोई भी आरक्षण नहीं है। एक है रुद्रप्रयाग जहाँ पर कोई आरक्षण नहीं है, और एक है चंपावत, चंपावत में कोई भी सीट आरक्षित नहीं है। छोटे कुमाऊं का सबसे छोटा जिला चंपावत, गढ़वाल का रुद्रप्रयाग, इन दो में कोई भी एससी आरक्षित सीट नहीं है, ठीक है। और बाकी सभी जिलों में एक एक सीट आरक्षित है, ठीक है। तो केवल 2 जिले छोड़ देने हैं, और हरिद्वार में सबसे ज़्यादा 3 हैं, बाकी सब जगह एक एक है। तो ये आपको एस सी एस टी आरक्षण का है। अब 2 सीटें एस टी की कहाँ आरक्षित हैं? एक आपकी चकराता है, एक आपकी नानकमत्ता है। एस टी के लिए तो ये है फॉर्मेट, ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं।
उत्तराखंड की वर्तमान महिला आयोग के अध्यक्ष है ये कुसुम कंडवाल, 58 का ए आंसर होगा। गढ़वाल यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? 59 उन्नीस सौ तिहत्तर में सी। देवभूमि मुस्कान योजना संबंधित किससे है? तो इसका आंसर 60 का आपका बी आंसर है, वंचित वर्ग के छात्र। ओ 60 का आंसर इसमें आएगा बी। हाँ, ऑप्शन के हिसाब से वंचित वर्ग के छात्रों को उत्कृष्ट इनके लिए है ये योजना। फिर है क्वेश्चन नंबर 61, नॉलेज के आते हैं अब। वर्ष सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर कौन था? बहुत कॉमन क्वेश्चन है, कांस्टेबल का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लेकिन ये, ठीक है। तो इसका आंसर होगा सी, लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। और कौन सा प्राचीनतम पर्वत नहीं है? निम्न में कौन सा प्राचीनतम पर्वत नहीं है? तो जो इस श्रेणी में नहीं आता वो उसका आंसर है आपका एंडीज पर्वत, सी। वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा डी, क्षोभमंडल, ठीक है। बादल परिणाम है, बादल किसका परिणाम है आपको बताना है इसका आंसर। इसका आंसर होगा आपका संघनन, ठीक है, संघनन। भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूर संचार के लिए प्रयोग की जा रही है, इसका आंसर, ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट होता है हमारे एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर होगा टी, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। तमिलनाडु का समुद्र तट क्या आता है? तमिलनाडु का समुद्र तट क्या आता है? कोरोमंडल। सिक्सटी सिक्स का डी आंसर। संविधान के किन अनुच्छेद को ओबीसी को आरक्षण के प्रावधान में दिए गए हैं? किन अनुच्छेदों के अनुसार ओबीसी को आरक्षण के प्रावधान हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, इसमें आर्टिकल पंद्रह और सोलह ऑप्शन में होगा, ठीक है, ये थोड़ा गलत भी टाइप हो गया है। इसका आंसर होगा सी, अनुच्छेद पंद्रह और सोलह, सी पंद्रह और सोलह इसमें आंसर करेंगे आप लोग, ठीक है। चलिए इसके अलावा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट चलते हैं। निम्न में कौन सा भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्राप्त प्रदान करता है भारत का निर्वाचन आयोग, ठीक है। सिक्सटी नाइन, किस सिख गुरु द्वारा सिखों का खालसा में रूपांतरण किया गया था? तो सिक्सटी नाइन का आंसर आपको, ये क्वेश्चन भी बहुत कॉमन क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा Guru Gobind Singh. The test of life के लेखक कौन है? The test of life के लेखक है Yuvraj Singh. The test of my life Yuvraj Singh. आ, कौन सा सत्यशोधक समाज का संस्थापक? Jyotiba Phule, B answer seventy one का बी। लॉर्ड मैकाले संबंधित थे, इसका आंसर होगा सी, अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित लॉर्ड मैकाले, ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं, आगे बढ़ते हैं।
भारत में दो अग्रगण्य कोयला उत्पादक राज्य हैं, ठीक है, तो इसमें आगे बढ़ते हैं। 73 भारत में दो अग्रगण्य कोयला उत्पादक राज्य होंगे, तो इसका आंसर ऑप्शन के हिसाब से हम लेन देना है, तो इसका आंसर होगा झारखंड और छत्तीसगढ़, ठीक है। टकला मकान मरुस्थल किस देश में है? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी याद कर लेंगे आप। चीन में है, मंगोलिया चीन में टकला मकान। मंगोलिया में तो आपका वो वाला है डेजर्ट, बहुत फेमस है वो मंगोलिया का, और ये है आपका चीन में, ठीक है। गोबी का मरुस्थल है मंगोलिया में, चीन में ये टकला मकान है। गुप्त सम्राट जिसने हुणों को पराजित किया था, तो इसका आंसर होगा आपका सी आंसर होगा ऑप्शन स्कंदगुप्त, ठीक है। और निम्नलिखित में से मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर, कर समाप्त किया था, इसका आंसर होगा आपका डी अकबर। अभिनव भारत में कौन, अभिनव भारत किसकी संस्था थी आपको बताना है, तो इसका आंसर होगा ए वी डी सावरकर, अभिनव भारत, ठीक है। गरीबी रेखा से नीचे निर्वाह करने वाली जनसंख्या का परसेंट अधिकतम है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा गरीबी रेखा के नीचे लोग रहते हैं? इसका आंसर होगा आपका सी छत्तीसगढ़। भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग है, इसका आंसर होगा ए सूती कपड़ा, ठीक है। विश्व में जनसंख्या उस दिन की याद में मनाया जाता है जब विश्व की जनसंख्या अनुमानतः पाँच अरब हो गई थी, वह दिन कौन सा था? ठीक है, तो आपको पता है कि ग्यारह जुलाई को ही जनसंख्या दिवस आता है, तो उस ऑप्शन के हिसाब से आपको सीधा जो आपको बताना था, तो ग्यारह जुलाई को हम लोग मनाते हैं जनसंख्या दिवस, और ये पूछ रहे हैं कि वह दिन कौन सा था जिस दिन ये जनसंख्या पाँच अरब को पार कर गई, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी, ठीक है। और हैंडलूम मार्क प्रमाणिकता बताता है, इसका आंसर होगा सी हाथ और का, काशीदारों का। लघु हिमालय स्थित है मध्य में, तो लघु हिमालय स्थित है मध्य में, ये है आपका शिवालिक और महाहिमालय के, ठीक है। तिरासी निम्न में से किन झीलों की वाट किन झीलों की वाटिका कहते हैं? झीलों की वाटिका, ठीक है, तो झीलों की वाटिका इसका आंसर आएगा तिरासी का आंसर होना चाहिए ऑप्शन फिनलैंड होगा ये, ठीक है। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट का नाम, ये फिर इसका आंसर होगा चौरासी का ए कोरोमंडल। कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? इसका आंसर होगा डी बुशमैन कालाहारी। भारत में लवणीय मृदा लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है, तो इसके ऑप्शन आपने पढ़ लिए होंगे, तो इसका आंसर आप दीजिए फटाफट। लवणीय मृदा गुजरात, आप जानते हैं सॉल्ट भी है गुजरात में, तो वही है, ठीक है, सॉल्ट सिटी गुजरात। निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती? ठीक है, नदी तंत्र आपने पढ़ लिया होगा अब तक, एग्जाम के नज़दीकी दिन है आपके, तो इसका आंसर होगा आपका सी, ताप्ती। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्न में किससे मूल अधिकारों का संरक्षण समझा जाता है? संरक्षक समझा जाता है, तो किसे मूल अधिकारों का संरक्षक समझा जाता है? इसका आएगा न्यायपालिका को, ठीक है। फिर आपका क्वेश्चन अगले चलते हैं और ये आपका 89 क्वेश्चन आपके लिए। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, ये क्वेश्चन भी काफ़ी आता है ये क्वेश्चन, तो इसका आंसर होगा मंत्री परिषद उत्तरदायी होती है। एक मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है एक संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत लोकसभा के प्रति 75 थ्री के अनुसार, अनुच्छेद चौहत्तर तीन के अनुसार। अब ऑप्शन भी यहाँ पर डबल डबल है, तो देखिए इसका आंसर होगा आपका बी, एक दो तीन। एक तो लोकसभा के प्रति होता है उत्तरदायी संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत और 75 थ्री के अनुसार, तो इसका आंसर होगा आपका बी। और 90 है, निम्नलिखित में से कौन सा बारहवीं पंचवर्षीय कार्यकाल है? तो इसका आंसर 2012 से 17 तक बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल है, ठीक। इसके बाद जनरल साइंस के एक दो क्वेश्चन यहाँ पर आ सकते हैं, इसलिए मैंने ये पहले भी आपको बताया था पिछले पेपर में भी। तो इसका आंसर है हेमेटोलॉजी संबंधित है, तो हेमेटोलॉजी आप जानते हैं, हेमेटोलॉजी, इसका आंसर होगा डी आंसर होगा रक्त के अध्ययन से, ठीक है। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी, तो इसका आंसर होगा ए, 1946 में आधुनिक कंप्यूटर की खोज पहली बार हुई थी। 93, अब ये रीजनिंग क्वेश्चन है, गैप चेक करना है आपको, नियमित गैप चेक कीजिए। इसका आंसर आप लोग देख रहे होंगे, प्रैक्टिस कीजिए इसकी सी, ठीक है। बाकी नंबर सीरीज की वीडियो मैं अगले रीजनिंग के सेक्शन में बनाऊंगा, तो आप देख लीजिएगा कैसे करना है। इसमें गैप चेक करना पड़ता है, सबसे पहले गैप चेक कीजिए, कितना अंतर है वो देखिए, या अल्टरनेट चेक कीजिए, या स्क्वायर क्यूब के नज़दीक होंगे तो वो चेक कीजिए। कौन सा लॉजिक लग रहा है आप बताएंगे। चंद्रमा पर मनुष्य का भार इतना है, पृथ्वी पर उसके भार का कितना होता है? तो आप सबसे कॉमन क्वेश्चन बचपन से पढ़ा आपने, इसका आंसर होगा आपका वन बाई सिक्स होता है, ठीक है। भारत में विकसित सुपर सुपरम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था द्वारा किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत। सीडेक कंपनी द्वारा भारत का पहला सुपर कंप्यूटर बना था परम। कौन सी सुपर चिप का प्रयोग मिनी कंप्यूटर में लगने में से वह सुपर मिनी कंप्यूटर बन जाता है? तो इसका आंसर होगा बी, एन इंटेल eight zero three eight six. अब ये बताना है कि इन शब्दों से कौन सा शब्द बनाया जाए, इन्वायरमेंट से कौन सा शब्द बन सकता है, तो इसका आंसर होगा सी, एमिनेंट। श्वेता कहती है कि सूर्य के पिता मेरे पिता के एकमात्र पुत्र हैं, तो बताइए श्वेता का सूर्य से क्या संबंध है? तो इसका आंसर होगा बी, क्योंकि आप जानते हैं सूर्य के पिता मेरे पिता का एकमात्र, सूर्य के पिता मेरे पिता का एकमात्र पुत्र। देखो तो इसमें बुआ होगी ना वो, क्योंकि मेरे पिता का एकमात्र पुत्र तो मेरा भाई हो गया, और वो कह रही है कि वो सूर्य का पिता है, तो ये मैं सूर्य की बुआ नहीं हो गई है, ठीक है, तो बुआ जी होंगी। 99 इसका आंसर सी बी दिया होगा आपने। 99 जो क्वेश्चन है इसमें एक व्यक्ति दक्षिण की ओर जाता है, फिर 90 डिग्री घूमता है, दक्षिण की ओर जाता है, फिर 90 डिग्री घड़ी की दिशा में चलता है, तो घड़ी की दिशा में 90 डिग्री चलता है। तो फिर उसने बोला कि वह 180 डिग्री उसी दिशा में घूमा, पुनः वह 180 डिग्री उसी दिशा में, मतलब घड़ी दिशा में घूमा 180 डिग्री। तो आप जानिए यहाँ से अगर कोई यहाँ पर है, इधर इसका मुंह है, तो वो 180 डिग्री घूम के बिल्कुल उसी इधर आ जाएगा, ठीक है, उल्टा हो जाएगा 180 डिग्री, क्योंकि ये होता है 180 डिग्री। अच्छा, इसके बाद वह 135 डिग्री घड़ी की सुइयों के विपरीत चला। अब वो इधर है, घड़ी की सुई का विपरीत ऊपर होगा, ठीक है, तो 135 डिग्री चला, तो आप जाते हैं इधर, इधर उसका मुंह है, 90 हो गया, और ये हो गया आपका 135 डिग्री, ठीक है, 45 में और जोड़ेंगे तो बत-, अब उसका मुँह किस दिशा में है, ठीक, कौन सी दिशा है आपको पता होगा, कौन सी दिशा है ये बताइए, ये कौन सी दिशा है? देखो भाई आपको ये है आपके चार दिशाएं, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। ये नॉर्थ वेस्ट आ रहा है, क्या आ रहा है ये? नॉर्थ वेस्ट। तो इसका आंसर होगा आपका <clears throat> उत्तर पश्चिम, ठीक है। मैंने आपको करके बताया ऊपर, देख आपने देखा होगा ध्यान से मैं कैसे किया है, नहीं आया तो आप कमेंट करेंगे, मैं आपको बता दूंगा दोबारा से। अगला हंड्रेड क्वेश्चन है, एक पंक्ति में आगे से बारहवां है और रोहन उसी पंक्ति में दसवां, वे अपनी जगह बदल देते हैं तो रोहन इक्कीसवां आता है। देखो भाई इसको एक अच्छे ट्रिक से कर सकते हैं हम लोग। देखो आपको देखना है कि कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये क्वेश्चन सीख लीजिए आप, इसके लिए वीडियो भी बना रखी है मैंने। देखो मोहन लिखना है आपने शॉर्टकट, आपको जल, अब पेन चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मोहन लिखना है और रोहन लिखना है। उसने बोला कि मो-, एक पंक्ति में मोहन आगे से बारहवां है, लो बारहवां है, और उस रोहन उसी पंक्ति में दसवां है।
अपना स्थान बदलते हैं तो मोहन आगे से इक्कीसवां आता है, मोहन इक्कीसवां हो गया। अब वो रोहन का क्रम पूछ रहे हैं वो कौन सा है, ठीक है। वो पूछ रहे हैं कि पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, तो ठीक है, इसको करने का तरीका ये है कि इनका गैप चेक कर लो, कितना गैप है इनका, इनका गैप है बारह और आठ बीस, नौ का गैप इधर है, नौ का गैप इधर है, तो नौ का गैप इधर भी कर लीजिए तो ये उन्नीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, उन्नीस, ठीक है। तो रोहन का क्रम तो उन्नीसवां आ गया, लेकिन उसने टोटल पूछा है, तो आप ऐसे जोड़ लीजिए, उन्नीस उन्नीस अड़तीस माइनस एक सैंतीस, ये ऐसे जोड़िए इक्कीस प्लस ये जोड़िए, सॉरी ये उन्नीस नहीं है, उन्नीस प्लस बारह, आप दो मिनट देखो ऐसे करना है इसको। सबसे पहले आपने इधर लिखना है, आपको मोहन लिखना है और यहाँ पर लिखना है आपको एक पंक्ति मोहन और रोहन लिखना है, ठीक है। मोहन का क्रम उसने कहा है कि बारहवां है और रोहन का दसवां है। स्थान बदल देने पर मोहन इक्कीसवां हो गया, इक्कीसवां, तो कितना गैप है इसमें, नौ का गैप इधर है, तो नौ का गैप आप इधर भी करेंगे तो उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। अब इनको क्रॉस में, इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्रॉस में जोड़ देंगे, तो बारह प्लस उन्नीस निकालने का आंसर क्या है, बारह प्लस उन्नीस माइनस एक, तो कितना होगा ये, उन्नीस में से एक गया अठारह और दस अट्ठाईस, तो तीस इसका आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग होगा ए आंसर, ठीक है, हंड्रेड का ए। या आप ऐसे भी जोड़ सकते हैं, इक्कीस धन दस इकतीस माइनस एक क्या होगा, तीस, ठीक है। आप जानते हैं ना left plus right minus one होता है, इसलिए माइनस वन कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो एक इसका आंसर होगा ए। तो ये आपने देखे कि हंड्रेड में से आपके कितना स्कोर रहा, ये ज़रूर आप लोग चेक कर लेंगे। धीरे धीरे अपना आकलन कीजिए और एग्ज़ाम के लिए आप लोग तैयारी करते रहें। मैं अभी रेगुलर पेपर आपके बीच ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जैसे आज हैं, ऐसे ही मैं आपके बीच क्वेश्चन लाता रहूँगा। आप अपना आंसर चेक करेंगे पहले, ठीक है। तो कितना स्कोर रहा आप लोग देखिए और उसे आप तैयारी कीजिए। चलिए आप लोग अपने आंसर मैच कर लेंगे। चलिए अगर आंसर की चाहिए होगी तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, आंसर की मैं आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। आज के लिए इसमें इतना ही। एक बार मैं आपको पूरा पेपर दिखा देता हूँ, ये आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहें ले सकते हैं पेपर का। चलिए देख लिया आपने पेपर, तो बताना कैसे लगा आपको, कैसे क्वेश्चन लग रहे हैं। चलिए फिर मिलते हैं जल्दी ही, आज के लिए इसमें।